नमस्कार मैं नीदी आप देख रहे ट्रेंडिंग भिहार। इन दिनों भोशपूरी इंडस्ट्री में काफी उठल पुठल चल रही है। कई कलाकारों के वीडियो वाइरल हो रहे हैं। किसी के गाली देने का ओडियो तो किसी के गंदे गाने का ओडियो। तो वहीं किसी के नीड वीडियो भी वाइरल हो रहे है। इसी बीच कुछ दिन पहले बोशपूरी की जानी मानी डांसर प्रामिला घोश का नीड फोटो वाइरल हुआ था। हालाकि उन्होंने खुद लाइब आकर साफ तोर पर बताया कि यह फोटो एडिटेड है और इस पर उनका चहरा लगाया गया था। और ऐसा करना गलत है। लेकिन मिली जानकारी के अनुसार इस जूटी फूटेज का उनके उपर ऐसा प्रभाव पड़ा कि उन्होंने बोशपूरे जगह से कुछ दिनों का ब्रेक ले लिया है। अब प्रामिला गोश के फैंस को कुछ दिनों तक प्रामिला कर नए गाने और नई अंदाज नहीं देखने को मिलेगा। आपको बता दू, बंगाल की प्रॉमिला गोश अपने गाने, अपने ड्रेस डिजाइन करने से लेकर वीडियो में कुछ नए मोव्स के एक्सपेरिमेंट को लेकर भी अपने साथी डारेक्टर को सला दिया करती थी। चीजों को और बहतर बनाने के उपर साथी डिसकुशन भी किया करती थी। फिलहाल प्रॉमिला भोश पूरे जगह से थोड़े समय के लिए ब्रेक ले ली हैं। लेकिन आशा यही है कि वो बहुत जल कुछ नए अंदाज और नए मोव्स के साथ धमाल मचाने नजर क्या आपको पता है इस तरह की खबरे जब फैलती है और वो गलत हो तो चाहे वो इंसन सेलिब्रिटी हो या आम उनकी माल से किस्तिती पर गहरा असर डालता है। अगर वो व्यक्ति दिमागी रूप से मजबूत हो तब तो वो खुद को रिकवर कर लेता है। लेकिन अगर तो थोड़ा भी दिमागी रूप से कमजोर हो तो उसका नतीजा सुसाइट सब पर जाकर ही रुपता है। उसके बाद हम सब मिलकर यहीं बात करेंगे कि जो हुआ गलत हुआ। प्रामिला घोश से जुड़ी कुछ और भी रोचक जानकारियां हमारे पास उपलब्ध है। लेकिन फिलहार उसकी सत्यापन नहीं हो पाने के कारण हम आपको इसकी जानकारी अगले वीडियो में देंगे। तब तब थोड़ा इंतिजार का मजा लिजे और देखते रहें ट्रेंडिंग लिया। धन्यवाद।